हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ राखी स्पेशल एक और डिफरेंट से मिठाई की रेसिपी। अगर आप ghevar का टेस्ट मिठाई में लेना चाहते हैं तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बहुत ही आसान है और मिनटों में बनकर तैयार हो जाती है। तो बनाना शुरू करते हैं इसको। मैंने यहाँ पे एक पैन रख दिया है और इसमें डाल दिया है एक गिलास दूध। तो यहाँ पे जो हम घर में यू दूध यूज़ करते हैं वही वाला दूध मैंने ले लिया है। इसको बॉईल होने देंगे हम, बिल्कुल मीडियम गैस का फ्लेम बिल्कुल मीडियम टू लो रखेंगे और इसको थोड़ा सा रिड्यूस होने देते हैं। जब तक ये बॉईल हो रहा है तब तक हम दूसरी तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने छः सात रस्क ले लिए हैं और इन रस्क को हम डाल देंगे एक जिप लॉक बैग में, क्योंकि हम इसका चूरा बनाने वाले हैं। तो हम इसका बिल्कुल बारीक पाउडर नहीं बनाएंगे, इसको हल्का दरदरा रखेंगे। तो इसलिए मैं इस तरीके से इसको बेलन से कर रही हूँ। आप चाहें तो इसके छोटे छोटे पीसेस करके हल्का सा पल्सेस में इसको मिक्सर ग्राइंडर में भी घुमा सकते हैं, लेकिन इसको थोड़ा दरदरा ही रखना है जिससे कि मिठाई में थोड़ा सा क्रंचीनेस रहे। तो ये देखिए मैंने इसको हल्का दरदरा कर लिया है। तो यहाँ पर ये चूरा बिल्कुल रेडी है रस्क का। तो बस ये देखिए इसको साइड में रख देते हैं। अब हम जो रबड़ी तैयार कर रहे हैं तो वहाँ पर मैं यूज़ कर रही हूँ, यहाँ पर मेरे पास केसर वाली बर्फ़ी थी तो मैं ये उस रबड़ी में डालने वाली हूँ। तो ये देखिए दूध भी पहले से काफ़ी रिड्यूस हो गया है। अब हमने जो बर्फ़ी ली है केसर वाली, तो यहाँ पे मैं दो बर्फ़ी डाल रही हूँ इसमें। अगर बर्फ़ी नहीं है आपके पास में तो आप इसमें मिल्क पाउडर भी डाल सकते हैं। तो लगभग आधा कटोरी के लगभग इसमें आप मिल्क पाउडर डाल दीजिए और झटपट आपकी पाँच मिनट में ये रबड़ी बनकर तैयार हो जाती है। तो मैं यहाँ पे बर्फ़ी यूज़ कर रही हूँ तो मैं इसमें कोई भी केसर या फिर चीनी नहीं ऐड कर रही हूँ। बस यहाँ पर ये झटपट से हमारी रबड़ी बिल्कुल रेडी है। तो मैंने यहाँ पे दूध और बर्फ़ी ही यूज़ करी है रबड़ी बनाने के लिए। मिठाई के लिए ऊपर वाली क्रीम भी बोल सकते हैं। तो ये झटपट वाली क्रीम या रबड़ी हमारी बिल्कुल रेडी है। इसको ठंडा होने देते हैं, इसको साइड में रख देते हैं। तो इसको ज़्यादा थिक नहीं करना, थोड़ा सा पतला ही रखना है। रबड़ी बिल्कुल रेडी है, गैस को ऑफ कर देंगे और इसको ठंडा होने देते हैं। जब तक दूसरी तरफ हम एक कढ़ाई रखेंगे और जो हमने रस्क वाला चूरा रेडी किया था उसको डाल देंगे और इसमें डाल देंगे दो चम्मच घी और इसको बिल्कुल लो टू मीडियम फ्लेम पर हल्का सा हम इसको रोस्ट कर लेंगे लगभग आधा से एक मिनट के लिए। तो बिल्कुल गैस का फ्लेम लो टू मीडियम रखेंगे, नहीं तो ये जल जाएगा। साथ ही में हम इसमें डालेंगे दो चम्मच बादाम के पाउडर और दो चम्मच काजू का पाउडर। तो ये बिल्कुल भी मैंने पाउडर नहीं किया इसको, थोड़ा सा दरदरा ही रखा है इसको भी। तो साथ में इसको भी रोस्ट कर लेंगे तो ये सारी चीज़ें थोड़ी सी क्रंची हो जाएंगी रोस्ट करने से। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये अच्छे से रोस्ट हो गए। इनको ट्रांसफ़र कर लेंगे एक दूसरी प्लेट में और इस कढ़ाई में हम तैयार करेंगे चाशनी। तो मैंने यहाँ पे तीन चार चम्मच लिया है पानी, साथ ही में हम इसमें डाल देंगे दो चम्मच चीनी के। तो आप चाशनी थोड़ा सा ज़्यादा बना सकते हैं, मैं तो बिल्कुल हल्का मीठा रख रही हूँ इसको, इसलिए मैंने चाशनी बहुत कम बनाई है। तो आप इसमें चार पाँच चम्मच पानी के डालकर इसमें तीन चार चम्मच आप चीनी के ऐड कर लीजिए तो चाशनी थोड़ी ज़्यादा हो जाएगी। तो बस इसमें हल्का सा तार बनने लगे, बस उतना ही इसको पकाना है। उसके बाद में गैस को बंद कर देना है। तो ये देखिए बिल्कुल तार बनने लग गया, मैंने गैस को ऑफ़ कर दिया है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे जो चूरा हमने तैयार किया था रोस्ट करके, वो हम इसमें डाल देंगे।
ये चाशनी के साथ में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। चाशनी डालने से इसमें बाइंडिंग आ जाएगी और ये अच्छे से सेट हो जाएगा। साथ ही में मैं इसमें डाल रही हूँ एक चम्मच के लगभग केसर। तो मैंने केसर को थोड़ा दूध में भिगो दिया था, तो इसको हम डाल देंगे जिससे कि इसमें थोड़ा सा फ्लेवर आ जाएगा। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर जो बेस बनाने वाले हैं उसका चूरा बिल्कुल रेडी है। तो इसको सेट करने के लिए आप चाहें तो इस तरीके से कोई भी कटोरी या फिर मफ़िन मोल्ड वगैरह जो भी आपके पास हो उसमें आप सेट कर दीजिए। तो इस तरीके अच्छे से इसको प्रेस करिएगा जिससे कि ये अच्छे से सेट हो जाए। तो इसको थोड़ा आधा घंटे के लिए छोड़ देंगे, आधे घंटे में अच्छे से सेट हो जाएगा। उसके बाद हम इसको डीमोल्ड करेंगे। ये देखिए, तो उतने चूरे में से ये चार बाउल्स, ये चार जो मफ़िन के कटोरियाँ होती हैं वो बनकर तैयार हुई हैं। तो आपको क्वांटिटी अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं जितना आपको बनाना हो। तो ये देखिए कितना बढ़िया से बेस बनकर इसका निकला है, बहुत अच्छे से सेट हो गया है ये। तो बस यही है कि आप जब इसको सेट करें तो थोड़ा अच्छे से प्रेस कर दीजिएगा। तो ये देखिए यहाँ पर बिल्कुल बढ़िया सा हमारा ये बेस बिल्कुल रेडी है मिठाई का। तो आप इसको घेवर भी कह सकते हैं, मिनी घेवर या फिर Cupcake ghevar भी बोल सकते हैं। तो इसको नया नाम आप दे सकते हैं अपने हिसाब से। तो जो हमने रबड़ी तैयार करी थी उसकी हम टॉपिंग कर देंगे इस तरीके से। टॉपिंग आप अपने हिसाब से कर सकते हैं इसकी। तो जो मैंने यहाँ पे केसर का, केसर वाली बर्फ़ी को यूज़ किया है, आप चाहें तो यहाँ पे चॉकलेट भी डाल सकते हैं, चॉकलेट पाउडर का यूज़ कर सकते हैं। तो इसमें चॉकलेट फ्लेवर का भी आप बना सकते हैं, मीठा आप इसमें सकते हैं तो फ्रूट्स भी ऐड कर सकते हैं अपने हिसाब से। ऊपर से थोड़ा सा मैंने इसको गार्निश कर दिया है पिस्ता से, थोड़ा सा रोज गुलाब की पत्ती और साथ में थोड़ा सा सिल्वर वर्क भी लगा दिया है। तो ये देखिए झटपट से हमारी बढ़िया सी टेस्टी सी मिठाई बिल्कुल रेडी है फ्रेंड्स। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है, बहुत ज़्यादा डिफरेंट है, एकदम घेवर जैसा ही टेस्ट आएगा। आप एक बार इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इसकी रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। आपका एक लाइक और एक शेयर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है फ्रेंड्स, तो ज़रूर कीजिएगा। Thank you for watching my video. फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ में। Bye bye.